हेलो बच्चों, तो आज हम पढ़ेंगे construction and working of electric motor. तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, Electric motor दिखने में कुछ ऐसी होती है। ये जो आपको बाहर से दिख रहा है उसे बोलते हैं स्टेटर, ठीक है। वो स्टेशनरी होता है, मतलब वो मूव नहीं करता, ठीक है। देखो बच्चों, this is the construction of electric motor. मैंने जो अभी आपको स्टेटर दिखाया, उस स्टेटर को अंदर से ऐसे मैग्नेट फिट होते हैं बच्चों, ठीक है। This is N pole of magnet and this is a S pole of magnet, ठीक है। अभी उस मैग्नेट के बीच में हम रखते हैं कॉइल, और वो होती है ऑन रोटर, ठीक है। मतलब इन दोनों मैग्नेट के बीच में रोटर ऐसा घूमता है, उसके ऊपर रहती है एक कॉइल। वैसे तो यहाँ पे हंड्रेड्स ऑफ कॉइल होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे एक ही दिखाया है समझने के लिए, ठीक है। उसके बाद बच्चों देखो, यहाँ पे आपको दिखेगा इस मोटर को हमें कुछ सप्लाई देना पड़ेगा, पावर सप्लाई। तो हम with the help of this battery हम मोटर को पावर सप्लाई देंगे, ठीक है। This is a positive terminal and this is a negative terminal of battery. उसके बाद यहाँ पे स्विच है। बाद में देखो बच्चों, यहाँ पे कार्बन ब्रशेस है, मैं इसको बोलूंगा B one and B two. B one और बी टू क्या है, कार्बन ब्रशेस है, ठीक है। देखो कार्बन ब्रशेस का काम क्या होता है यहाँ पे बच्चों, जब मैं यहाँ पे स्विच ऑन करूंगा तो करंट फ्लो होगा। अभी देखो यहाँ पे रोटर तो ऐसे रोटेट हो रहा है, तो उसको हम सप्लाई कैसे दे फिर, तो उसके लिए हम यूज करते हैं कार्बन ब्रशेस। देखो कार्बन ब्रशेस स्प्लिट रिंग के थ्रू ऐसे उस पर प्लेस होते हैं रोटर पे, रोटर ऐसे घूमता है, कार्बन ब्रशेस उसको जस्ट स्लाइटली टच करते हैं। जब स्विच ऑन करूंगा तो कार्बन ब्रशेस से करंट आएगा और वो उस रोटर में जाएगा, और वो बाद में कहाँ जाएगा, इस कॉइल में, ठीक है। So that is the function of carbon brushes. बच्चों में हम देखते हैं working of dc motor. तो क्या होता है, जब हम यहाँ पे स्विच ऑन करते हैं तो करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ऐसा करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। देन करंट बी वन से इस कॉइल में जाएगा, कार्बन ब्रश बी वन से वो अंदर जाएगा और कुछ ऐसा फ्लो करेगा। बाद में बी टू से रिटर्न आएगा और ऐसा करंट पूरा फ्लो होगा, ठीक है। तो देखो बच्चों, मैं यहाँ पे नाम देता हूं ए बी सी डी। देखो ये जो मैग्नेट है वहां पे क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगी this due to this magnet, ठीक है। तो कुछ वो कैसी होती है मैग्नेटिक फील्ड, आपको पता है, एक्सटर्नली वो होती है एन टू एस, ऐसी होगी वो फील्ड एन टू एस, ठीक है। मतलब अभी क्या हुआ है, हमने करंट कैरिंग कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा है, और हमें पता है बच्चों, जब भी हम किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो उस पर एक फोर्स लगता है, है ना, हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा है वो। और उस फोर्स के डायरेक्शन हम निकालते हैं with the help of Fleming's left hand rule, ठीक है। ये सब मैंने लास्ट लेक्चर में एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो बच्चों ध्यान में रखना है, Electric motor का प्रिंसिपल होता है, अगर आपको एग्जाम में पूछते हैं what is the principle of electric motor, तो आपको लिखना है whenever a current carrying conductor placed in a magnetic field it experiences a force, ठीक है। So that is the principle of electric motor.
तो यहाँ पे भी वही हुआ है बच्चों। देखो हमने क्या किया है, current कैरिंग कंडक्टर को ये इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड जा रही है एन टू एस। अब अभी हमको देखना है कि फोर्स की डायरेक्शन कैसे आ, क्या होगी, ठीक है, और उसके लिए हम यूज करेंगे फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। तो देखो बच्चों, यहाँ हम फोकस करेंगे कंडक्टर ए बी पे, इस पे फोकस करेंगे। देखो इसमें से करंट ऐसा जा रहा ए टू बी, तो आपको क्या करना है, आपका लेफ्ट हैंड यूज करना है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। देखो आपको magnetic field N to S है तो आपको क्या करना है, आपका फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में रखना है, ठीक है। देन आपको अपना जो मिडल फिंगर है वो रखना है in the direction of current. देखो करंट अभी अंदर जा रहा, तो करंट अंदर मतलब बोर्ड के अंदर, तो मैं रखूंगा ऐसा अंदर, देखो अंदर इधर मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। और अभी जो थंब है जो डाउनवर्ड है, so that will give the force on the conductor. तो बच्चों इस कंडक्टर पे फोर्स लगेगा डाउनवर्ड, मतलब इस ए बी जो एज है इस पे फोर्स लगेगा डाउनवर्ड, मतलब वो ऐसे घूमेगी, नीचे जाएगा, ठीक है। अभी हम इसके बारे में बात करते हैं। देखो बच्चों इसमें से क्या हो रहा है, करंट बाहर आ रहा है, ऐसा आउटवर्ड आ रहा, तो करंट के डायरेक्शन में हम रखेंगे अप, अपने मिडल फिंगर को, देखो बाहर, उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में रखेंगे फोर फिंगर को, then your thumb will give force on a conductor. तो अभी इस इस कंडक्टर पे फोर्स लग रहा है अपवर्ड, ठीक है, मतलब वो ऐसा ऊपर जाएगा। देखो बच्चों इस पे फोर्स लग रहा था डाउनवर्ड, इस पे लग रहा अपवर्ड, तो तो क्या होगा, ये पूरा का पूरा कॉइल ऐसा रोटेट होना शुरू हो जाएगा, ये ऊपर आएगा ये नीचे जाएगा, तो पूरा कॉइल ऐसा रोटेट होना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब अभी हमारी मोटर स्टार्ट हो जाएगी, है ना। इस पे फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड, इस पे लग रहा है अपवर्ड, तो वो रोटेशन करना शुरू हो जाएगा मोटर का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, basically electrical energy get convert into mechanical energy, ठीक है। मोटर में क्या होता है, electrical energy get converted into mechanical energy. कैसे, हमने उसको सप्लाई दिया और रोटर घूमना स्टार्ट हो गया, मतलब मोशन शुरू हो गया रोटर का, और मोशन होता है मैकेनिकल एनर्जी। एंड अभी हम वो मोशन को यूज कर सकते हैं अलग अलग डिवाइस को रन करने के लिए, जैसे कि हम हमारे फैन में यूज करते हैं मोटर, है ना। हम फैन का बटन शुरू करते हैं, फैन घूमना शुरू हो जाता है, इसका मतलब वहां पे electrical energy get converted into mechanical energy, ठीक है बच्चों। तो ये होता है वर्किंग ऑफ Electric motor.